तो hello channel, welcome back to my guys. So guys, स्वागत है आज के इस नए वीडियो में। इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि Instagram पे जो ट्रेंडिंग रील्स वायरल हो रहे हैं शायरी वाली, ऐसी वीडियोज़ को आप कैसे एडिट कर सकते हो। जी हाँ गाइस, यहाँ पे आप देख सकते हो ऐसी वीडियोज़ आजकल Instagram पे बहुत ज़्यादा वायरल हो रही हैं। तो ऐसी वीडियोज़ के एडिटिंग के लिए मैं एक ट्यूटोरियल वीडियो बना रहा हूँ। आप इसमें, आप इस वीडियो से सीख पाओगे कि कैसे ऐसी वीडियोज़ को एडिट करते हैं। तो गाइज़, ऐसी वीडियोज़ एडिट करने के लिए आपको तीन एप्लीकेशन की ज़रूरत पड़ने वाली है। पहली एप्लीकेशन जो है VN Video Editor, इसको आप डाउनलोड कर सकते हो। सेकेंड ऐप वो है PicsArt की, और जो थर्ड ऐप है वो है फेक ट्वीट जनरेटर। ये गाइज तीनों की तीनों ऐप दोनों स्टोर पे अवेलेबल है, प्ले स्टोर पे और गूगल प्ले स्टोर पे। इस ऐप को आप डाउनलोड कर सकते हो। और इस ऐप को डाउनलोड करने के बाद आपको फोर्थ स्टेप क्या करना है, आपको जाके चैनल को सब्सक्राइब करना है। और
तो गाइस जो पहला स्टेप है उसमें आपको फेक ट्वीट नाम का एक एप्लीकेशन है प्ले स्टोर पे, उसको आपको डाउनलोड कर लेना है। तो चलिए चलते हैं सबसे पहले प्ले स्टोर में। गाइज ये एप्पल स्टोर और प्ले स्टोर दोनों में अवेलेबल है, तो इस ऐप को आप डाउनलोड कर लीजिए। इसकी रेटिंग भी 4.1 है, इसको आप डाउनलोड कर लीजिए। गाइज यहाँ पे आप देख सकते हैं इसकी रेटिंग। इसके बाद इसको ओपन करना है आपको। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे ब्लैक कलर का जो साइन दिखा रहा है गोल सा, इस पर आपको अपना लोगो सेलेक्ट करना है। आपको अपने पेज का जो भी लोगो है उसे आप सेलेक्ट कर लें। सेलेक्ट करने के बाद आपको नेम और यूज़र नेम का ऑप्शन मिलेगा नीचे, वहाँ पे आपको अपना नेम और यूज़र नेम फिल कर लेना है। तो मैं अपना यूज़र नेम और नेम फिल कर लूँ। उसके बाद आपको थ्री डॉट देखेंगे, यहाँ पे आपको दिखेगा ऑप्शन वेरिफिकेशन पेज का। तो वहाँ पे आप देख सकते हो जो मेरे पास वेरीफाइड का आइकन लग जा रहा है, ऐसे आप, आप लगा सकते हो। नीचे में इसमें बहुत सारे ऑप्शन दिए रखे हैं जो कि आप चाहो तो यूज़ कर सकते हो, पर अभी हमें यूज़ नहीं करना। हम डायरेक्ट यहाँ पे अपना शायरी लिखना चालू करेंगे। तो गाइस सबसे पहले क्या करना है, आपको यहाँ पे एक स्पेस दे देना है, दो लाइन का ये एक लाइन का। उसके बाद आपको आपको यहाँ पे अपनी शायरी की लाइन लिख देनी है। तो मैंने अपनी शायरी की लाइन ही यहाँ पे लिख दी है, लेकिन गाइस ये थोड़ा ऑकवर्ड लग रहा है, तो मैं इसको नीचे से और ऊपर से एक एक लाइन का स्पेस दे दूँगा और ओके कर दूँगा। तो गाइज ये बढ़िया लग रहा है, इसको मैं अब सेव कर लूँगा। सेव करने के बाद ऐसे ही करके मैं अपनी दूसरी तीसरी सारी इमेजेस को ऐसे करके सेव कर लूँगा। और सेव करने के बाद चलते हैं गाइज अब तीसरे स्टेप में PicsArt. तो गाइज आपको जाके PicsArt डाउनलोड करना है प्ले स्टोर पे। या गाइज ये भी एप्लीकेशन दोनों ही प्लेटफॉर्म पे अवेलेबल है, तो इसको आप डाउनलोड कर लीजिएगा। PicsArt ओपन करके गाइज आपको आपको अपना बैकग्राउंड सेलेक्ट कर लेना है। तो चलिए चलते हैं, PicsArt ओपन कर लिया मैंने। यहाँ पे जाके आपको अपना जो भी आपने बैकग्राउंड चूज़ कर रखा है वो आपको अपना बैकग्राउंड चूज़ कर लेना है। तो गाइज मैंने अपना बैकग्राउंड पहले से डाउनलोड कर रखा है, तो मैंने बैकग्राउंड चूज़ कर ले रहा हूँ मैं। तो गाइज ये देख रहे हैं मैंने ये बैकग्राउंड चूज़ कर लिया। इसको आप क्या करना है, सबसे पहले आपको इसको क्रॉप करना है। तो आपको टूल्स में जाना है। टूल्स में जाने के बाद आपको पहले ही ऑप्शन मिलेगा क्रॉप का, आपको सिंपली यहाँ से क्रॉप कर देना अपनी इमेज को। इसको क्रॉप करना है गाइज स्टोरी, Instagram स्टोरी के मोड में, मतलब जो ऑप्शन है उसमें आपको इसको क्रॉप कर देना है। तो गाइज मैं इसको क्रॉप कर दे रहा हूँ यहाँ से। क्रॉप करने के बाद अब मैंने क्रॉप कर दिया। अब यहाँ पे आपको नीचे ऑप्शन मिलेगा ऐड फ़ोटोज़ का। तो गाइज़ जो आपने ट्वीट सभी सेव करी उसे आपको ऐड कर लेना है। इसे ऐड करने के बाद इसे आप क्रॉप कर दीजिए नीचे से थोड़ा सा, और क्रॉप करने के बाद आपको जाना है स्क्रॉल करके साइड में, आप इसको एडजस्ट कर सकते हैं स्ट्रेच करके, और साइड में आपको ब्लेंड का ऑप्शन मिलेगा, आपको ब्लेंड जाना है और ब्लेंड टू मल्टीप्लाई कर देना है। गाइस यहाँ पे जो मैं कर रहा हूँ ब्लेंड टू मल्टीप्लाई, इस पर आपको सेव कर देना है अपने इमेज को। और ऐसे ही करके आपको अपने तीनों चार इमेजेस जितने भी इमेजेस है सबको आपको सबको आपको ब्लेंड टू मल्टीप्लाई करके सेव कर लेना है। तो गाइस ऐसे ही करके मैं अपनी दूसरी तीसरी सारी इमेजेस ऐसे करके सेव कर लेता हूँ। गाइस ये मैंने ये इमेज भी मैंने इसको सेट करा, ऐसे इसको एडजस्ट करा और एडजस्ट के बाद मैं इसको ब्लेंड टू मल्टीप्लाई कर दूंगा और मल्टीप्लाई के बाद इसको सेव कर दूंगा। ऊपर में आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा बैक का, यहाँ पे आपको टैप कर देना है। फिर आपकी जो इमेज है वो अंडो हो जाएगी। अंडो हो जाने के बाद आपको क्या करना है, फिर से दूसरा इमेज ऐड कर लेना है और इमेज ऐड करके आप ऐसे कर सकते हो। अब चलते हैं तीसरे स्टेप में। इसमें आपको डाउनलोड करना है install VN video editor. आपको ये ऐप मिल जाएगी प्ले स्टोर पे और एप्पल स्टोर पे। आपको सिंपली इसको डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद आपको नीचे में प्लस का आइकन दिखेगा, वहाँ पे जाना है, फिर न्यू प्रोजेक्ट क्रिएट करना है। यहाँ पे जाने के बाद आपको फ़ोटो में जाना है। फ़ोटो में जितनी अभी सारी आपने फ़ोटो सेलेक्ट करी थी, मतलब कि जो PicsArt से PicsArt से एडिट किया था उसको ऐड कर लेना आपको VN Video Editor के अंदर। यहाँ पे जाने के बाद आपको सबसे लास्ट में एक ब्लैंक ब्लैक कलर का दिख जाएगा, इसको आपको डिलीट कर देना है। और उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको एफ एक्स का साइन दिखेगा नीचे, यहाँ पे आपको जाना है और अपने मन से जो भी आपको अच्छा इफेक्ट लगे उसे आपको सेलेक्ट कर लेना है। तो पहले वाले में आपको एक्सपेंड में सेलेक्ट करके दिखा रहा हूँ। और अब चलते हैं दूसरे इमेज पे। तो दूसरे इमेज पे मैंने टैप करा, दूसरे इमेज में जाके एफ एक्स में जाके कोई मैं इसमें बढ़िया सा सेलेक्ट करता हूँ। तो मैं इसमें सेलेक्ट करता हूँ ये जिटर डाउन वाला मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। इसको सेलेक्ट करने के बाद अब गाइज चलते हैं चौथे वाले इमेज, चौथे वाले इमेज में। इस इमेज में जाने के बाद सॉरी तीसरे वाले इमेज में चलते हैं गाइज। तीसरे इमेज में जाने पे यहाँ पे मैं इसमें सेलेक्ट करता हूँ जूम इन का इफेक्ट। तो गाइज यहाँ पे मैं ढूंढ ढूंढ रहा हूँ जूम इन का इफेक्ट। इसके बाद इसमें जूम इन का इफेक्ट सेव कर देना है। ये रहा गाइज जूम इन का इफेक्ट। इसको आपको सेव करके स्क्रॉल कर देना थोड़ा साइड में, ताकि ये स्टार्टिंग में ही आए इफेक्ट। इसके बाद आपको चौथे इमेज में जाना है। चौथे इमेज में भी आप जो चाहे इमेज मतलब इफेक्ट्स लगा सकते हो, इफेक्ट्स। तो इसमें मैं ये इफेक्ट लगा दे रहा हूँ जिटलर का, जिटल का, और इसको लगा के मैं सिंपली यहाँ से डन कर दिया। अब आप देख सकते हैं वीडियो कैसे चल रही है, प्ले हो रही है। यहाँ से आप चेक कर सकते हो कि आपकी वीडियो में जो इफेक्ट लगे हैं वो कैसे दिख रहे हैं। अगर वीडियो फिर भी अच्छी नहीं लगती तो आप इफेक्ट को चेंज भी कर सकते हैं दोबारा। और आपको गाइज अब आपको म्यूज़िक ऐड करना है इसमें, तो आपको ऊपर जाना है, ऊपर में फर्स्ट ऑप्शन जो दिख रहा है म्यूज़िक प्लस में, यहाँ पे आपको टैप करना है। गाइज अगर आप चाहते हो कि आपकी वीडियो थोड़ी छोटी है, अगर उसको फिफ्टीन, फिफ्टीन सेकंड तक एक्सटेंड करना है तो इस पर आप टैप करके फिर इसको मूव कर सकते हैं, थोड़ा स्ट्रेच करके इसको, इसको फिफ्टीन सेकंड तक का बना सकते हैं।
तो गाइज़ पहले मैं ऑडियो को बता देता हूँ। तो ऊपर में आपको ऑडियो का ऑप्शन दिख जाएगा, यहाँ पे आपको टैप करना है, फिर आपको म्यूज़िक में जाना है। म्यूज़िक में जाने के बाद आपको अपने फ़ोन से जो भी आपको म्यूज़िक सेलेक्ट करनी है उसे आपको सेलेक्ट कर लेना है। तो गाइज़ ये वाली म्यूज़िक मैं सेलेक्ट कर रहा हूँ। यहाँ से आपको ऊपर से प्ले करके आप देख सकते हो कि आपको कहाँ से कहाँ तक का लगाना है। तो मैं इसको सेव नहीं करूँगा क्योंकि मैंने पहले से ही सेव कर रखी है। अब इसको मैंने सिंपली डन कर दिया। अब मैं ऊपर से एक्सपोर्ट वाले ऑप्शन पे टैप करा और इसको मैं एक्सपोर्ट कर दूँगा टेन एटी पी में। एफ पी एस मैं थर्टी का ही रखूँगा और एक्सपोर्टिंग अब चालू हो चुकी है गाइज। तो अब एक्सपोर्टिंग हो रही है, देख रहे हैं आप, जब बहुत जल्दी एक्सपोर्टिंग हो रही है इसकी। अब गाइज इसको आपको लास्ट में सेव टू एल्बम कर देना है और ये वीडियो आपके गैलरी में सेव हो गई होगी, उसे आप चाहे तो Instagram पे पोस्ट कर सकते हैं। और साथ ही साथ आपको वीडियो कैसे लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना और वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना और चैनल पर पहली बार तो चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye and thanks for watching this video.